आप सभी को Dilli Wali Aunty का नमस्कार। आज हम मक्का के आटे से आलू बथुए के भरवा पराठे बनाने जा रहे हैं। ये हमने 250 ग्राम बथुआ लिया है और 250 ग्राम ही आलू लिए हैं। अब हम इसको बारीक बारीक काट लेंगे। आप कैंची से भी काट सकते हैं, चक्कू से भी काट सकते हैं, बाज़ार से कटा हुआ भी ले सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसा ले सकते हैं। फिर हम इसको उबाल लेंगे, आलू को भी और इसको भी। इसको उबालने के बाद हम निचोड़ लेंगे। ये बथुआ हमने उबाल कर निचोड़ लिया है और ये आलू भी हमने उबाल कर छील लिए हैं। अब इन दोनों को हम इसको इसमें डालकर मैश कर देंगे। अब हमने ये मैश कर लिया है। अब इसमें हम कुछ मसाले डालते हैं। ये 1/4 चम्मच नमक डाल रही हूँ मैं इसमें। ये हरी मिर्चें डाल रही हूँ, थोड़ा धनिया, थोड़ी लाल मिर्च, 1/4 चम्मच लाल मिर्च, थोड़ा सूखा धनिया 1/4 चम्मच, 1/4 चम्मच गरम मसाला। ये हमने इसमें मसाले ऐड कर दिए हैं। अब हम इनको मिक्स कर लेते हैं। इसमें मैंने मसाले मिला लिए हैं और ये आटा भी मैंने तैयार कर लिया है। आपको यदि आटा तैयार करना सीखना है तो आप पहली वीडियो में देख सकते हैं। मैंने मूली की पूरियाँ बनाई थी, उसमें भी बताया है, और आटे की रोटियाँ बनाई थी तो उसमें भी आप देख सकते हैं। चलिए हम बनाते हैं कैसे बनते हैं पराठे। इसलिए हमने थोड़ा सा आटा लेके ऐसे लोई पकड़ के ऐसे बनाइए, ऐसे बनाते रहिए, ऐसे बड़ी करते रहिए। और अब हम इसी तरह से दूसरी भी तैयार कर लेंगे। हमें दो हिस्सों में बनाना है। ऐसे ही हम इसे भी बड़ी कर लेंगे धीरे धीरे करके। अब इसके अंदर हम आलू और बथुए की जो मिक्स करा था हमने वो भर लेते हैं। अब इसको हमने ऐसे करके ये भर लिया और इसी के ऊपर हम दूसरी जो हमने बड़ी करी थी वो भी इसके ऊपर रख देते हैं। ऐसे हम इन दोनों को मिक्स कर देते हैं और ऐसे करके अपने हाथ से ये बराबर हो जाएगी। ये देखिए कितनी आराम से हो रही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल आराम से हो जाती है। ये देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसको चकले पे हाथ से बनाते हैं। ऐसे हम चकले पे थोड़ा सा आटा डाल लेते हैं। इसके ऊपर ये जो हमने आलू और बथुए का पेस्ट बनाया है उसके ऊपर ये रख के ऐसे ही हम धीरे धीरे हाथ से इसको घुमाते रहेंगे इस तरह से। और ये बिल्कुल आराम से, ये धीरे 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 बिल्कुल आराम से धीरे करें, ये अपना आप बड़ा हो जाएगा।
देखिए अब ये बड़ा होता जा रहा है, बड़ा हो गया है। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी ज्वाइन कीजिएगा। अब हमने इस तरह से बना लिया है। अब इसको हम ऐसे उठा के तवे पे डाल लेते हैं। ऐसे एक्स्ट्रा आटा झाड़ दें। अब इसके चारों ओर हम थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं। अब हम इसको पलट देते हैं। आज इस पर हम ऑयल लगा देते हैं। अब इसको हम पलट देते हैं। अब देखिए हमारा पराठा सिक चुका है। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपने ट्राई किया तो आपको कैसा लगा। अब ये हमारा खाने के लिए पराठा तैयार है। आप दही के साथ, मक्खन के साथ, हरी चटनी के साथ, किसी चीज़ के साथ भी खा सकते हैं। आप इसमें बथुआ या आलू कम ज़्यादा कर सकते हैं। बथुआ यदि कम हो आपके पास तो कम डाल सकते हैं, आलू कम हो ज़्यादा डालने हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। खाइए और खिलाइए। अगली बार मिलते हैं किसी नई चीज़ के साथ। धन्यवाद।